नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel studywithalishalex पर। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं विश्व से सामान्य ज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी सभी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे और इनको हम विद डिटेल आपको दिखाएंगे किस तरह से ये हो जाते हैं और मैप के माध्यम से भी हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं एक एक क्वेश्चन। फिलहाल इसमें आपके 100 क्वेश्चन हो जाते हैं इस वीडियो में और बात करेंगे पहले क्वेश्चन के बारे में। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा हो जाता है? सबसे बड़ा महाद्वीप आपसे पूछा जाता है आपकी परीक्षाओं में, तो ये हो जाता है एशिया। एशिया महाद्वीप हो जाता है सबसे बड़ा। और यहाँ आप देख सकते हैं ये 7 महाद्वीप दिखाए गए हैं मैप के माध्यम से। सबसे बड़ा हो जाता है आपका एशिया। एशिया के बाद आपका अफ्रीका आ जाएगा। अफ्रीका के बाद आ जाता है आपका उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका के बाद आपका दक्षिण अमेरिका आ जाएगा। इसके बाद आपका आ जाता है अंटार्कटिका। अंटार्कटिका के बाद आपका यूरोप आ जाता है। और सबसे छोटा महाद्वीप आपसे पूछा जाएगा तो वो हो जाता है ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। और ये येलो कलर में आप देख सकते हैं, ये येलो कलर वाला सारा आपका हो जाता है एशिया का मैप। और ये सबसे बड़ा हो जाता है एशिया महाद्वीप, ये भी आपको याद रखना है। सबसे छोटे से आपका क्वेश्चन बनता है ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, सबसे बड़े से क्वेश्चन बनता है तो एशिया हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बन जाता है आपका महाद्वीप से। 7 महाद्वीप हो जाते हैं, सातों को आपको याद रखना है। दुनिया का पहला विश्वविद्यालय कौन सा है? दुनिया का पहला विश्वविद्यालय हो जाता है तक्षशिला विश्वविद्यालय। ठीक है, ये तक्षशिला हो जाता है, ये आप देख सकते हैं, दुनिया का सबसे प्राचीनतम शिक्षण संस्थान। अस्तित्व में रहने वाला विश्व का सबसे प्राचीनतम धर्म कौन सा है? अस्तित्व में रहने वाला सबसे प्राचीनतम धर्म पूछा गया तो ये हो जाता है सनातन धर्म। सनातन धर्म हो जाता है सबसे प्राचीन धर्म। विश्व का सबसे पहला कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश कौन सा हो जाता है? कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश हो जाता है चीन। ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं चीन हो जाता है कागजी मुद्रा जारी करने वाला देश। विश्व के उस पहले नगर का नाम बताइए जिस पर परमाणु बम गिरा था। परमाणु बम, परमाणु बम गिरा था सबसे पहले तो गिराया गया है हिरोशिमा पर, और बात करेंगे इसके बारे में। तो हिरोशिमा पर गिराया गया था 6 अगस्त 1945 की सुबह अमेरिकी वायुसेना ने जापान के हिरोशिमा पर परमाणु बम। क्या नाम हो जाता है इसका? नाम हो जाता है लिटिल बॉय। ठीक है, लिटिल बॉय को गिरा दिया था और इसके 3 दिन बाद अमेरिका ने ही नागासाकी शहर पर फैटमैन नाम का परमाणु बम गिरा दिया था। ये दोनों नाम से आपके क्वेश्चन बनते हैं, लिटिल बॉय और फैटमैन। इनकी इमेज भी हम आपको दिखा देते हैं। ये लिटिल बॉय हो जाता है, सबसे पहले आप देख सकते हैं लिटिल बॉय है और ये हो जाता है आपका फैटमैन। ठीक है, दोनों आपको याद रखने हैं, इन दोनों से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये ईयर भी आपसे कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो ये ईयर हो जाता है इसका 1945। ठीक है, अमेरिका, अमेरिका ने गिराया था जापान के हिरोशिमा पर लिटिल बॉय और नागासाकी पर फैटमैन।
और ये कुछ वहाँ की तस्वीरें हैं जो आपको विचलित कर सकती हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं बम के बाद की स्थिति किस तरह से, ठीक है। और ये भी एक स्थिति हो जाती है वहाँ पर जब वहाँ उस समय बम गिराया गया था नागासाकी और हिरोशिमा पर। वो कौन सा देश है जिसने विश्व की सबसे पहली पुस्तक छापी थी? सबसे पहली पुस्तक छापी थी चीन के द्वारा, और चीन में ही जो है कागज़ का आविष्कार हुआ था सबसे पहले। विश्व स्तर पर पहली प्रधानमंत्री कौन बनी है? विश्व स्तर पर कौन बन जाती हैं पहली प्रधानमंत्री? तो पहली प्रधानमंत्री हो जाती हैं श्री माओ भंडारनायके। ये हो जाती हैं श्रीलंका की, और 1960 में श्रीलंका की प्रधानमंत्री बनी श्री माओ भंडारनायके। इमेज के माध्यम से आप देख सकते हैं ये हो जाती हैं श्री माओ भंडारनायके, श्रीलंका की प्रथम प्रधानमंत्री। विश्व के उस देश का नाम बताइए जो अंतरिक्ष में कृत्रिम उपग्रह भेजने वाला देश बना है। कृत्रिम उपग्रह किसके द्वारा भेजा गया था सबसे पहले? तो सबसे पहले भेजा जाता है रूस के द्वारा। और बात करेंगे इसके बारे में, 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को सोवियत संघ यानी यूएसएसआर ने अपना पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन अंतरिक्ष में भेजा था। क्या नाम हो जाता है? ये नाम आपको याद रखना है, स्पुतनिक वन हो जाता है इसका नाम। और यहाँ आप इमेज के माध्यम से भी देख सकते हैं, ये हो जाता है स्पुतनिक वन, ठीक है। इमेज, ठीक है, किस तरह का ये कृत्रिम उपग्रह हो जाता है ये आप देख सकते हैं। विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जो अंतरिक्ष में पहली बार गया था। अंतरिक्ष में पहली बार गया था वो कौन हो जाता है? तो अंतरिक्ष में पहली बार जाने वाले हो जाते हैं मेजर यूरी गागरिन। और बात करेंगे यूरी गागरिन के बारे में, तो ये हो जाते हैं यूरी गागरिन भूतपूर्व सोवियत संघ के हवाबाज और अंतरिक्ष यात्री थे, और ये 12 अप्रैल 1961 को अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम मानव हो जाते हैं, ठीक है, प्रथम मानव हो जाते हैं। और ये हो जाते हैं यूरी गागरिन। यहाँ से भी आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने सबसे पहले वायुयान से उड़ान भरी थी। वायुयान से उड़ान भरी थी तो ये हो जाते हैं राइट बंधु, इनके द्वारा हेलीकॉप्टर का आविष्कार किया गया था। और यहाँ आप देख सकते हैं ये दोनों हो जाते हैं राइट बंधु। ये अमेरिकन बंधु थे जिन्होंने हवाई जहाज का आविष्कारक इनको माना जाता है, ठीक है। ये दोनों हो जाते हैं राइट बंधु, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हैं ये अपने ही हेलीकॉप्टर में बैठे हैं जो इन्होंने बनाया था।
विश्व के किस देश ने सबसे पहले चंद्रमा पर मानव भेजा था? चंद्रमा पर मानव भेजा गया था तो ये भेजा गया था संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा। और बात करेंगे इसके बारे में, अमेरिका के नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज आल्ड्रिन, ये इन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर में चांद पर कदम रखने वाले ये पहले मनुष्य हो जाते हैं। इसके बाद अपोलो मिशन ने कुल बारह लोगों को चांद पर उतारने में सफलता प्राप्त की थी और उसके बाद रूस, चीन, भारत और जापान ने चांद की सतह पर अपने अंतरिक्ष यान या फिर लैंडर या रोवर्स को उतारने में सफलता प्राप्त की है। ठीक है, सबसे पहले अमेरिका के नील आर्मस्ट्रॉन्ग हो जाते हैं और बज आल्ड्रिन हो जाते हैं जो उन्नीस सौ उनहत्तर में चांद पर इन्हों के द्वारा कदम रखा गया था। और ये हो जाते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग, यहाँ आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से, और ये चांद पर इनकी एक फोटो हो जाती है। विश्व के सबसे बड़े द्वीप समूह का नाम बताइए। सबसे बड़े द्वीप समूह का नाम बताना है तो ये हो जाता है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया हो जाता है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह। और ये आप देख सकते हैं ब्लू कलर में ये पूरा आपका इंडोनेशिया का मैप दिखाई दे रहा है। ये हो जाता है सबसे बड़ा द्वीप समूह। विश्व के उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने सबसे पहले चंद्रमा पर अपना कदम रखा था। ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं, तो ये नील आर्मस्ट्रॉन्ग हो जाते हैं जिन्होंने कदम रखा था चांद पर सबसे पहले। ठीक है, ये हो जाते हैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग। सबसे बड़ा विश्व का रेल नेटवर्क किस देश का है? रेल नेटवर्क हो जाता है ये अमेरिका का सबसे बड़ा। वैश्विक स्तर पर जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? वैश्विक स्तर पर मनाया जाता है जनसंख्या दिवस, तो ये मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। और ये हो जाता है world population day eleventh July. विश्व का सबसे लंबा पशु कौन सा हो जाएगा? विश्व का पूछा गया है सबसे लंबा पशु, तो ये हो जाता है जिराफ। जिराफ हो जाएगा सबसे लंबा पशु विश्व का। ठीक है, ये आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से जिराफ की लंबाई। विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा हो जाता है? विश्व का सबसे बड़ा पक्षी हो जाता है शुतुरमुर्ग। लेकिन ये पक्षी तो है, ये पक्षी तो है लेकिन ये उड़ नहीं सकता है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता है। और ये आप देख सकते हैं चीते की चाल से ये भागता हुआ, ठीक है, काफ़ी तेज़ ये दौड़ता है और बड़े-बड़े जानवरों को भी ये पीछे छोड़ देता है। विश्व का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कौन सा हो जाएगा? तो सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी हो जाता है डक हॉक, और इसको फाल्कन भी कहा जाता है। ठीक है, डक हॉक या फिर फाल्कन इसको कहा जाएगा, और ये हो जाएगा सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी। विश्व की सबसे प्राचीन भाषा का नाम बताइए। विश्व की सबसे प्राचीन भाषा का नाम हो जाता है संस्कृत। ठीक है, और ये आप देख सकते हैं ये पुरानी लिखी गई संस्कृत है। ठीक है, इस तरह से आप इसको देख सकते हैं।
विश्व में कितनी भाषाएं बोली जाती हैं? पूरे विश्व में पूछा गया है आपसे कितनी भाषाएं बोली जाती हैं, तो पूरे विश्व में लगभग पाँच हज़ार के आसपास भाषाएं बोली जाती हैं। विश्व के उस देश का नाम बताइए जहां शोक दिवस पर राष्ट्रीय झंडा नहीं झुकता है। नहीं झुकेगा, भारत में तो झुकता है राष्ट्रीय शोक पर, लेकिन सऊदी अरब में ऐसा नहीं होता है। सऊदी अरब में राष्ट्रीय शोक पर झंडे को नहीं झुकाया जाता है। और ये आप देख सकते हैं सऊदी अरब का झंडा किस तरह का होता है। विश्व में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो सबसे बड़ा उत्पादक हो जाता है ये कजाकिस्तान, और विश्व का आपूर्ति का लगभग 45% ये उत्पादक उत्पादित करता है। इसके बाद कनाडा हो जाता है 13% पर, ऑस्ट्रेलिया हो जाता है 12% उत्पादित करते हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले कजाकिस्तान, दूसरे नंबर पर कनाडा और तीसरे नंबर पर आपका आ जाता है ऑस्ट्रेलिया यूरेनियम के उत्पादन में। और ये हो जाता है यूरेनियम, इमेज के माध्यम से आप देख सकते हैं। इसका संकेत आपसे पूछा जाएगा तो यू हो जाता है इसका संकेत, और इसका परमाणु संख्या हो जाती है 92। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। विश्व की उस महारानी का नाम बताइए जिससे जिसने मोम से भीगा हुआ वस्त्र पहनकर अग्नि परीक्षा दी थी। भीगा हुआ वस्त्र पहनकर अग्नि परीक्षा दी थी, तो ये हो जाती है फ्रांस की महारानी रिचर्ड, और रिचर्ड को कैथरीन के नाम से भी जाना जाता था, ये भी आपको याद रखना है। अपने पति द्वारा चारित्रिक संदेह के कारण अपनी निर्दोषता सिद्ध करने के लिए मोम में डुबोया हुआ एक गाउन पहनकर धधकती आग के ऊपर से चलने को बाध्य की गई थी रिचर्ड को। और रानी इस अग्नि परीक्षा में सफल तो हो गई थी, किंतु उसने अपने पति को छोड़कर एक अन्य महिला आश्रम में प्रवेश ले लिया था। ठीक है, ये हो जाती है कैथरीन। कैथरीन को ही जो है महारानी रिचर्ड के नाम से जाना जाता था। और ये आप इमेज के माध्यम से देख सकते हैं कैथरीन को। ठीक है, ये इमेज के माध्यम से देख सकते हैं। विश्व में सबसे अधिक शाखा वाला बैंक का नाम बताना है। सबसे अधिक शाखा किस बैंक की है? तो सबसे अधिक शाखा हो जाती है भारतीय स्टेट बैंक की। और भारतीय स्टेट बैंक से क्वेश्चन आपका बनता है तो 27 जनवरी 1921 को तीनों तीन बैंकों को मिलाकर एक अखिल भारतीय बैंक या इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया था। और इसका जो स्थापना है ये हो जाती है 1 जुलाई 1955 को। देश के प्रमुख वाणिज्य बैंक के रूप में इंपीरियल बैंक को भारतीय स्टेट बैंक बनाने के लिए राष्ट्रीयकरण किया गया था। कब किया गया था? ये किया गया था 1955 में। ठीक है, ये 1955 ही आपको याद रखना है एसबीआई के लिए। सबसे अधिक कर्मचारी विश्व के किस विभाग में कार्यरत हैं? किस विभाग में कार्यरत हैं सबसे अधिक कर्मचारी? तो ये हो जाते हैं भारतीय रेलवे में। ठीक है, भारतीय रेलवे में सबसे अधिक कर्मचारी कार्यरत हैं।
आधुनिक समय में दुनिया का सबसे अमीर आदमी कौन है? आधुनिक समय में दुनिया का सबसे अमीर आदमी आपसे पूछा गया तो ये हो जाते हैं एलन मस्क। बात करेंगे एलन मस्क के बारे में तो ये हो जाते हैं एलन मस्क स्पेस एक्स के संस्थापक हो जाते हैं, उसके सीईओ हो जाते हैं और उसके मुख्य डिजाइनर भी हो जाते हैं। उसी तरह टेस्ला कंपनी के सह संस्थापक हो जाते हैं, सीईओ हो जाते हैं और उत्पाद के वास्तुकार भी हो जाते हैं। उसके बाद आ जाते हैं ओपन एआई के सह अध्यक्ष और न्यूरोलिंक के संस्थापक और सीईओ भी हो जाते हैं। द बोरिंग कंपनी के संस्थापक और ट्विटर इंक के मालिक हो जाते हैं और उसके सीईओ भी हो जाते हैं। कितनी कंपनियों के मालिक हो जाते हैं एलन मस्क, ये आप देख सकते हैं। और ये हो जाते हैं एलन मस्क, यहाँ से आप इसकी इमेज देख सकते हैं। सबसे बड़ा कार्यालय विश्व का कौन सा है? सबसे बड़ा कार्यालय आपसे पूछा गया है तो सबसे पहला कार्यालय हो जाता है सबसे बड़ा, ये पेंटागन माना जाता था, ठीक है। ये आप देख सकते हैं पेंटागन की स्थिति, लेकिन इसका दर्जा छीन लिया गया है। अब कौन हो जाता है सबसे बड़ा? तो अब हम आपको दिखा देते हैं सबसे बड़ा कौन सा हो जाता है। तो पेंटागन अब नहीं रहा है, अब रहा है सूरत डायमंड बोर्स, बना विश्व का सबसे बड़ा कार्यालय। एक छत के नीचे काम करेंगे लगभग पैंसठ हजार आदमी और भारत के सूरत में बनकर ये तैयार हो चुका है। दुनिया का ये सबसे बड़ा कार्यालय हो जाता है और इस नवनिर्मित भवन का नाम सूरत डायमंड बोर्स ऐसे भी हो गया है। और बोर्स का जो फ्रेंच भाषा में स्टॉक एक्सचेंज के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला ये शब्द हो जाता है, ठीक है। और ये हो जाती है इसकी इमेज, इस हिसाब से आप देख सकते हैं। इसमें लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास आदमी काम करेंगे एक साथ। विश्व की सबसे धनी देश किसे माना जाता है? विश्व का सबसे धनी देश किसको माना जाता है? तो विश्व का सबसे धनी देश माना जाता है अमेरिका को। दुनिया में सबसे बड़ा किसान किसे माना जाता है? दुनिया में सबसे बड़ा किसान माना जाता है लियू योघाओ, चीन में। ये चीन के हो जाते हैं लियू योघाओ। और यहाँ आप देख सकते हैं इनकी नेटवर्थ दिखाई गई है, उनतीस हज़ार चार सौ अस्सी करोड़ रुपए इनकी नेटवर्थ हो जाती है। इनका देश हो जाता है चीन। नाम आपको बता दिया गया है लियू योघाओ इनका नाम हो जाता है। और ये सबसे बड़े किसान हो जाते हैं पूरे वर्ल्ड के। विश्व का सबसे निर्धन देश कौन सा है? निर्धन देश आपसे पूछा गया कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाता है बुरुंडी। बुरुंडी सबसे निर्धन देश हो जाता है पूरे विश्व का। और इस देश में दिन भर में पचास रुपये भी कमाना मुश्किल हो जाता है, ठीक है। और इनकी हालत जो है काफ़ी ख़राब रहती है बुरुंडी में। वैश्विक स्तर पर देश का नाम बताइए जहां एक भी नदी नहीं है। एक भी नदी नहीं है तो वो हो जाता है सऊदी अरब। सऊदी अरब में एक भी नदी नहीं है। और ये आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से सऊदी अरब का मैप, ठीक है। ये आप देख सकते हैं ये येलो कलर में दिखाया गया है सऊदी अरब और इसमें एक भी नदी नहीं है।
विश्व का सबसे पुराना समाचार पत्र कौन सा हो जाएगा? विश्व का सबसे पुराना समाचार तो ये हो जाता है ऑफिशियल जर्नल, ठीक है, ये सबसे पुराना समाचार पत्र हो जाता है विश्व का। सबसे पहले क्रिकेट विश्व कप किस वर्ष में और कहाँ आयोजित किया गया था? सबसे पहले किया गया था 1975 में और ये किया गया था इंग्लैंड में, ठीक है। विश्व कप का आयोजन किया गया था 1975 में इंग्लैंड में। और बात करेंगे इसके बारे में तो इंग्लैंड में खेला गया था 1975 का पहला एक दिवसीय विश्व कप और 60 ओवर के प्रारूप में ये खेला जाता था। वैश्विक स्तर की प्रतियोगिता में यह भारत की पहली उपस्थिति थी और श्रीनिवास राघवन वेंकट राघवन की अगुवाई वाली भारतीय क्रिकेट टीम पहले राउंड में एक जीत और दो हार के साथ टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और 1975 का जो विश्व कप का खिताब है ये फाइनल में वेस्ट इंडीज ने जीता था और किसको हराया था? तो ये ऑस्ट्रेलिया को हराया था 17 रन से। और यहाँ आप देख सकते हैं ये वेस्ट इंडीज के कप्तान हो जाते हैं, ठीक है, इनको मिला था ये विश्व कप। विश्व की सबसे लंबी बस किस देश में स्थित है? विश्व की सबसे लंबी बस हो जाती है अमेरिका में और अमेरिका में इसकी लंबाई हो जाती है 76 फुट। लेकिन ब्रिटेन के द्वारा एक बस बनाई गई है और वो बस बनाई गई है 101 फीट की, ठीक है। अभी जो है वो थोड़ा सा उस पर काम चल रहा है, उसकी खबर भी हम आपको दिखाएंगे। ब्रिटेन में हो जाती है 101 फुट की और अमेरिका में, फिलहाल अमेरिका की है तो अमेरिका की हो जाती है 76 फुट लंबी। उस देश का नाम बताइए जहां एक भी मच्छर नहीं पाया जाता। एक भी मच्छर नहीं पाया जाएगा तो ये हो जाता है फ्रांस, ठीक है, फ्रांस में एक भी मच्छर नहीं पाया जाता ऐसा माना जाता है। विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर परिसर कौन सा है? हिंदू मंदिर परिसर तो ये हो जाता है यशोधरपुरम। यशोधरपुरम हो जाता है हिंदू पर, हिंदू मंदिर सबसे बड़ा। बात करेंगे इसके बारे में तो यह कंबोडिया के अंकोर में हो जाता है और जिसका पूरा नाम हो जाता है यशोधरपुर। इसका निर्माण सम्राट सूर्यवर्मन द्वितीय के शासनकाल में हुआ था और यह एक हिंदू मंदिर भी हो जाता है। इमेज के माध्यम से भी आप देख सकते हैं यशोधर मंदिर को। वैश्विक स्तर पर सबसे बड़ी मूर्ति का नाम बताना है आपको। वैश्विक स्तर पर सबसे बड़ी हो जाती है स्टैचू ऑफ यूनिटी और ये हो जाती है सरदार पटेल की। सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति हो जाती है और ये नर्मदा नदी पर स्थित हो जाती है। दुनिया का सबसे बड़ा घंटाघर कहाँ स्थित है? दुनिया का सबसे बड़ा घंटाघर स्थित हो जाता है मास्को, रूस में। और यह आप देख सकते हैं दुनिया का सबसे बड़ा घंटाघर, ठीक है, ये मॉस्को ये मॉस्को में हो जाता है।
सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? सबसे ऊंची मीनार हो जाती है कुतुब मीनार, जो दिल्ली में स्थित है। और बात करेंगे कुतुब मीनार के बारे में। कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ऐबक ने प्रसिद्ध सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण कराया था, लेकिन ये निर्माण वो पूरा नहीं करा सके थे। इसके बाद इसमें काम कराया था इल्तुतमिश ने, और इनके बाद जो है कई और शासकों ने भी इसमें काम कराया था। महात्मा बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा कहाँ स्थित है? महात्मा बुद्ध की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थित हो जाती है चीन में। चीन की नदी किनारे बसे एक मंदिर में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी प्रतिमा मिली है और ये नब्बे साल में बनकर तैयार हुई थी और इस प्रतिमा के कंधों की चौड़ाई 28 मीटर है और 28 मीटर यानी 233, 28 मीटर और 233 फीट है। चीन के माउंट एमी पर तराशी गई इस प्रतिमा को देखने के लिए टूरिस्ट दूर दूर से आते हैं। काफ़ी दूर दूर से टूरिस्ट आते हैं इसको देखने के लिए। और इसे बनाने की शुरुआत 713 ईस्वी में हुई थी। यूनेस्को द्वारा विश्व की सांस्कृतिक धरोहर की जा चुकी इस प्रतिमा को कई बाहरी बाहरी हिस्से बने हैं और ये इकहत्तर मीटर ऊंची हो जाती है। कितनी ऊंची हो जाती है? इकहत्तर मीटर की हो जाती है। और यहाँ आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से ये हो जाती है इकहत्तर मीटर ऊंची प्रतिमा, ठीक है। और ये जो है टूरिस्ट हैं, यहाँ आप देख सकते हैं टूरिस्ट, ये काफ़ी दूर दूर से टूरिस्ट इसको देखने के लिए आते हैं। ये पहाड़ी को काट कर बनाई गई है। भगवान शिव की सबसे ऊंची प्रतिमा कौन सी है? भगवान शिव की सबसे ऊंची प्रतिमा हो जाती है विश्वास स्वरूपम, ठीक है। यह आप देख सकते हैं विश्वास स्वरूपम और विश्वास की प्रतिमा का विश्वास स्वरूपम भारत के राजस्थान के नाथ द्वारा में निर्मित एक हिंदू भगवान शिव की एक मूर्ति हो जाती है। मूर्तिकार कौन है? इसके नरेश कुमावत हो जाते हैं मूर्तिकार। और 29 अक्टूबर 2022 को ये खोल दी गई थी। इसके बाद स्टैचू ऑफ बिलीफ, इसको स्टैचू ऑफ बिलीफ भी कहा जाता है, तो दुनिया में शिव की सबसे ऊंची मूर्ति ये मानी जाती है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं स्टैचू ऑफ बिलीफ शिव की सबसे ऊंची मूर्ति ये हो जाती है। विश्व के सबसे बड़े स्तनधारी जीव का क्या नाम है? सबसे बड़े स्तनधारी जीव हो जाता है ये व्हेल। और अन्य स्तनधारी प्राणियों की तरह व्हेल हवा में सांस ले सकती है, उसका खून गर्म होता है और ये बच्चों को दूध भी पिलाती है और उसके शरीर पर बाल भी होती हैं, ठीक है। ये सब बातें कही गई हैं व्हेल के बारे में। और ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से जो है व्हेल हो जाती है पानी के अंदर। सबसे छोटा स्तनधारी जीव किसे माना जाता है? सबसे बड़ा व्हेल हो जाता है और सबसे छोटा हो जाता है आपका चमगादड़, ठीक है। ऐसे जीव जिनके पंख होते हैं वो उड़ते हैं तो उनको पक्षी कहा जाता है, लेकिन इसके बावजूद चमगादड़ को पक्षी नहीं माना जाता है। तो चमगादड़ को क्या माना जाएगा? तो चमगादड़ को माना जाता है पशु, ठीक है। और ये हो जाती है चमगादड़ कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। पक्षी होते हुए भी इसको पक्षी नहीं कहा जाता है।
दुनिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर तो ये हो जाता है Berlin zoological garden. Berlin zoological garden ये हो जाता है जर्मन में। जूलोसियर गार्डन बर्लिन जर्मनी का सबसे पुराना जीवित और प्रसिद्ध चिड़ियाघर भी ये माना जाता है। और ये हो जाता है बर्लिन का चिड़ियाघर। सबसे बड़ा अजायब घर किसे माना जाता है? सबसे बड़ा माना जाता है तो ये हो जाता है American museum of natural history को सबसे बड़ा अजायब घर माना जाता है। American museum of natural history New York शहर में मैनहट्टन के अपर वेस्ट साइड पर एक प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय हो जाता है। और ये आप देख सकते हैं इतिहास संग्रहालय को। विश्व के बड़े महाकाव्य का नाम बताइए। विश्व के सबसे बड़े महाकाव्य का नाम हो जाता है महाभारत, ठीक है। महाभारत हो जाता है विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य और ये आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से। सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? सबसे बड़ा डेल्टा आपसे पूछा गया है तो सबसे बड़ा डेल्टा हो जाता है सुंदरवन का डेल्टा। और ये हो जाता है सुंदरवन का डेल्टा। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी मिलकर इस डेल्टा का निर्माण करती हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं बांग्लादेश में और इंडिया में भी जो है इसका निर्माण होता है, ठीक है। कौन कौन सी नदी हो जाती हैं जो सुंदरवन के डेल्टे का निर्माण करती हैं? तो एक हो जाती है ब्रह्मपुत्र और एक हो जाती है गंगा नदी। दुनिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? दुनिया की सबसे बड़ी कृत्रिम झील हो जाती है करीबा झील। करीबा झील मध्य अफ्रीका में जाम्बिया जिम्बाब्वे के बीच की झील है और इसका निर्माण करीबा गॉर्ज में जाम्बेजी नदी पर बांध बनाकर किया गया था, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। ये हो जाती है आपकी करीबा झील, ये आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से। सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील का नाम बताइए। सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है आपकी तिलोचो झील। तिली तिलिचो झील हो जाती है सबसे ऊंचाई पर स्थित और तिलिचो झील ये कभी नेपाल की सबसे ऊंची झील के रूप में इसको जाना जाता था, क्योंकि इसकी जो ऊंचाई है ये हो जाती है उनचास सौ उन्नीस मीटर की ऊंचाई पर ये स्थित हो जाती है, ठीक है। और ये हो जाती है तिलिचो झील, ठीक है। ये आप देख सकते हैं इमेज के माध्यम से। और चलिए दोस्तों, आज का हमारा वीडियो समाप्त होता है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं, हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए नमस्कार।